हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे चैनल मैथ सोल्वर ट्रिक पर। तो दोस्तों आज हम 16 जनवरी 2021 के प्रथम पाली में पूछे गए प्रश्न RRB NTPC के बारे में अध्ययन करेंगे। कौन कौन सारा क्वेश्चन 16 जनवरी 2021 में पूछा गया है। तो बिना किसी देर करते हुए बढ़ते हैं आगे दोस्तों। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी एक काम करिएगा, आप जो आप मेरा जो चैनल है उसे आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में बेल आइकन का निशान होगा तो उसे भी आप प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा तक शेयर कर दें फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स बढ़ते हैं आगे, क्या है देखिए। फर्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है आपका कि केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है। तो ये आपको बताना है कि केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान है कहाँ। तो केवलादेव आपका जो राष्ट्रीय उद्यान है वो आपका राजस्थान में है, ठीक है। तो इसे याद रखिएगा। और यहाँ पर देखिए कुछ पढ़ने वाली चीज़ें, तो इसे आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे आते हैं। उसके बाद बोल रहा है कि 1977 में भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो मोरारजी देसाई थे 1977 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि भारत ने चंद्रयान वन के लिए अपना पहला मिशन कब शुरू किया? तो 22 अक्टूबर 2008 लिखा हुआ है, उसे सुधार लीजिएगा। ऐसे नीचे भी लिखा हुआ है, इसे आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। 22 अक्टूबर 2008 श्रीहरिकोटा से इसे सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट आगे आते हैं। आगे कह रहा है कि महाराष्ट्र और गुजरात का गठन कब किया गया? तो 1 मई 1960 को इसका गठन किया गया था। ऐसे जितने भी स्टेट हैं सभी से संबंधित गठन वर्ष पूछा जा रहा है, तो आप गठन वर्ष देखकर जाइएगा एग्जाम में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से इनपुट और आउटपुट डिवाइस से भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है फ्रेंड्स, कंप्यूटर से भी क्वेश्चन पूछा जा रहा था, उसे भी आप देखकर जाइएगा कि इनमें से कौन इनपुट डिवाइस है, कौन आउटपुट डिवाइस है, कौन बोथ है, मतलब दोनों है। तो ये सब क्वेश्चन देखकर जाइएगा। देखिए यहाँ पर फिर कंप्यूटर से क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। जैसे कंप्यूटर का मस्तिष्क कौन है, तो सीपीयू है। तो क्वेश्चन कुछ देखकर जाइएगा आप कंप्यूटर के, ठीक है। Next, international court of justice कहाँ स्थित है? तो द हेग यानी नीदरलैंड में स्थित है। और ये कुछ पढ़ने वाली चीज़ है, तो इसे आप एक बार देख लीजिए ध्यान से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे आते हैं। मुस्लिम लीग ने किस कांग्रेस अधिवेशन में भाग लिया था? तो लखनऊ 1916 में भाग लिया था। नेक्स्ट नेक्स्ट और ये कुछ पढ़ने वाली चीज़ है, इसे भी आप देख लीजिए एक बार। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत में हरित क्रांति के जनक के रूप में किन्हें जाना जाता है? तो एम एस स्वामीनाथन को जाना जाता है। लेकिन यही अगर आपसे ये पूछ दे फ्रेंड्स कि अगर विश्व लेवल पर पूछे तो विश्व लेवल पर किन्हें माना जाता है? तो नॉर्मन डी बोरलॉन्ग, ठीक है, आप याद रखिएगा बोरलॉन्ग, ठीक है, बोरलॉन्ग है, ठीक है, नॉर्मन डी बोरलॉन्ग। तो इसे भी आप ख्याल रखिएगा कि नॉर्मन डी बोरलॉन्ग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे आते हैं। नॉर्मन डी बोरलॉन्ग हो गया था। और एक सेकेंड, थोड़ा सा रुकिएगा एक सेकेंड, थोड़ा सा देखिए। उसके बाद फिर क्या कह रहा है, इलेक्ट्रॉन का खोज किसने किया था? जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन का खोज किया था। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं कि महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे? तो 9 जनवरी 1915 को वापस लौटे थे। इसी कारण से प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को भी मनाया जाता है। और ये कुछ पढ़ने वाली चीज़ है कि कह रहा है कि दक्षिण अफ्रीका में 21 साल से अधिक रहने के बाद गांधी गांधी जी अपनी कस्तूरबा के साथ 9 जनवरी 1915 ईस्वी को भारत लौटे थे। नेक्स्ट क्या कह रहा है कि कॉपर लाइटनिंग रॉड की खोज करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो वो थे बेंजामिन फ्रैंकलिन, ठीक है। नेक्स्ट बोल रहा है कि भारत का पहला वाणिज्यिक रेडियो स्टेशन कब शुरू किया गया था? तो 1927 में शुरू किया गया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा देश भारत के साथ अपनी भूमि सीमा साझा नहीं करता है? तो ये आपका कौन है? तो यहाँ पर देखिए उसमें ऑप्शन आप छाट लीजिएगा। पहले आप ये जान लीजिए कि कौन-कौन ऐसे देश है जो भारत के साथ भूमि साझा करते हैं। तो चीन, पाकिस्तान, भूटान, म्यांमार, अफगानिस्तान, नेपाल और बांग्लादेश, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट बोल रहा है कि गुजरात विजय के बाद मुगल सम्राट अकबर ने किस स्मारक को बनवाया? तो बुलंद दरवाज़ा को बनवाया था फ्रेंड्स, जिसे हम बुलंद दरवाज़ा को जीत का द्वार कहा जाता है। तो 1602 में बनाया था, ठीक है। तो आप इसे याद रखिएगा। और ये कुछ पढ़ने वाली चीज़ है तो इसे आप एक बार ध्यान से देख लीजिए। चलिए नेक्स्ट आगे आता है कि कांग्रेस के किस सत्र में महात्मा गांधी ने भाग लिया था? तो 1920। नेक्स्ट है अवशिष्ट अवशिष्ट सामग्री से एक प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन से पता नहीं चला क्या था। नेक्स्ट आगे आते हैं, टोक्यो ओलंपिक 2016 में गोल्ड मेडल किसने जीता? तो दीपा मलिक ने जीता, ठीक है, 2016 में गोल्ड मेडल। नेक्स्ट बोल रहा है कि इंकलाब जिंदाबाद के नारे को किसने लोकप्रिय बनाया? तो भगत सिंह ने बनाया। और वचन एवं नारे, जितने भी महापुरुषों के वचन एवं नारे हैं तो वो सारा कुछ आप देख कर जाइएगा। चलिए नेक्स्ट आप देखिए यहाँ पर बोल रहा है कि कृषि से भी एक प्रश्न पूछा गया था, ठीक है। अब वो क्या था वो फिलहाल तो पता नहीं चला, ठीक है, लेकिन कृषि से भी एक प्रश्न पूछा गया है। नेक्स्ट आपका बोल रहा है कि एशिया का दूसरा सबसे बड़ा बांध कहाँ स्थित है? तो केरल में स्थित है। नेक्स्ट 22 पर कह रहा है कि दिल्ली को भारत की राजधानी के रूप में कब घोषित किया गया? तो 1911 में घोषित किया गया था। चलिए नेक्स्ट, और ये कुछ पढ़ने वाला चीज़ है फ्रेंड्स, तो इसे भी आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। जॉर्ज पंचम थे, ठीक है, आने वाले थे, तो ब्रिटिश साम्राज्य के सम्राट ने भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित करने की घोषणा की थी। नेक्स्ट आगे कह रहा है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस 2020 में भारतीय भारत का रैंक क्या था? तो 63 पोजीशन पर था, ठीक है। जितने भी आपका जैसे बौद्धिक संपदा में भारत के स्थान पर है, ठीक है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पर क्या कौन से स्थान पर है, तो ये सारा कुछ आप देख कर जाइएगा।
नेक्स्ट बोल रहा है कि उत्तराखंड के लोक नृत्य से जुड़ा भी एक सवाल पूछा गया था, ठीक है। तो नृत्य से संबंधित जितने भी है आप देख कर जाइएगा उसे भी। कह रहा है जनगणना 2011 के अनुसार भारत के किस राज्य की घनत्व दर सबसे कम है, तो वो है अरुणाचल प्रदेश। और यहाँ पर भी कुछ डाटा दिया गया है, तो डाटा एक बार देख लीजिए आप, ठीक है। नेक्स्ट बोल रहा है कि यूएनओ की स्थापना कब की गई थी, तो 24 अक्टूबर 1945 को की गई थी, ठीक है। इसी कारण से आपको 24 अक्टूबर को मनाया जाता है यूएनओ दिवस। नेक्स्ट चलिए, तो फ्रेंड्स आपका 26 क्वेश्चन इसमें था। तो अब मैंने आपको फर्स्ट शिफ्ट 16 जनवरी के फर्स्ट शिफ्ट में कौन-कौन सारा क्वेश्चन पूछा गया और सेकंड, सेकंड सॉरी जो आपका 16 जनवरी का जो सेकंड शिफ्ट में है, ठीक है, तो वो सारा कौन-कौन क्वेश्चन था, तो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया। आप क्या करिएगा कि जितने भी क्वेश्चंस है, ठीक है, सब क्वेश्चंस को आप एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि कई बार क्वेश्चन दोहराया भी जाता है, रिपीट भी किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों को व्हाट्सएप ग्रुप पर जरूर शेयर कर दें। इसे जितना से जितना हो उतना से शेयर करिए फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।